किसी भी स्त्री और पुरुष को अपने वश में करने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। यह एक आजमाया हुआ टोटका है। यह एक इतना शक्तिशाली वशीकरण टोटका है जिससे कि लाखों करोड़ों आदमी ने इसे आजमाया है और सबका काम हुआ है। यह बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल वशीकरण टोटका है। बस इसमें आपको एक लवंग की आवश्यकता होगी, एक मौली की आवश्यकता होगी और एक दीपक जला देना है। उसके बाद में कैसे क्या करना है और उसके बाद में मौली को अपने हाथ में बांध के ही रखना है। बस आप जहाँ भी जाइएगा सब कोई आप ही को देखेगा, हर तरफ आप ही की तरफ आकर्षित हो जाएगा। ये बहुत ही पुरानों से चला आया हुआ एक वशीकरण टोटका है जिससे कि लाखों करोड़ों आदमी का काम हो चुका है और सब कोई बहुत ही आसानी से ये वशीकरण कर लेता है। बहुत ही आसान सा टोटका है ये। अगर आप मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा लीजिए। आइए हम बतलाते हैं कि कैसे इस टोटका को करना है। सबसे पहले आपको एक लवंग लेना है और मौली लेना है। आपको आप अपने हिसाब से आप अपने हाथ में बांधना है इसको, दाहिने हाथ में बांधना है इसको। आप अपने हिसाब से इसको तोड़ ले। उसके बाद में आपको क्या करना है, इस मौली को और इस लवंग का जो रिलेशन है इसमें हम बतला रहे हैं कैसे क्या करना है। बीच वाले भाग में इस लवंग को हम बांधेंगे और बांधते समय एक मंत्र का उच्चारण करेंगे। हम जो मंत्र बता रहे हैं उसका उच्चारण कीजिएगा और जैसे हम बता रहे हैं वैसे ही कीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए और समझिए। ये बहुत ये शक्तिशाली ये वशीकरण टोटका है और इसमें आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। ये बहुत ही पुरानों से चला हुआ ये वशीकरण टोटका है। अब तक की लाखों करोड़ों आदमी का काम हो चुका है। आपको इसमें बीच में बांधना है और एक मंत्र का उच्चारण करना है। ओम ह्रीम क्रीम चम चमुंडाय सर्ववशीकरण स्वाहा, और इसको बाद में बांध देना। फिर इसी मंत्र को आप 21 बार उच्चारण कीजिएगा और इसमें 21 बार गांठ बांध देना है। 21 बार मंत्र को पढ़ेंगे और उसके बाद में 21 बार इसमें गांठ बांधेंगे। लेकिन याद रहे कि इसमें लवंग एक ही रहना चाहिए, लवंग बीच में रहेगा एक ही, उसके बाद में 21 बार इसमें गांठ बांध देंगे। 21 बार मंत्र को पढ़ेंगे, 21 बार इसमें गांठ बांध देंगे। इस मंत्र को हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से इसको याद कर लीजिएगा या किसी कागज पे लिख लीजिएगा और उसमें से देखकर बोलकर आप वशीकरण ऐसे कर सकते हैं। और ध्यान रहे, इस प्रक्रिया को करते समय आपको आगे तीसी के तेल में तीसी के तेल में जो दीपक है इसको जला देना है और उसके बाद में इसके सामने ही इस प्रक्रिया को करना है। यह प्रक्रिया सोमवार, शुक्रवार और बृहस्पतिवार के दिन करना है। इसको आप रात्रि के 10 से 11 के बीच में करें तो बहुत ही शक्तिशाली ये काम करेगा। नहीं तो आप दिन में अगर कीजिएगा तो भी ये काम करेगा, लेकिन कुछ धीरे से काम करेगा। अगर रात्रि के 10 से 11 के बीच में काम करते हैं या सिद्ध करते हैं तो ये सबसे ज़्यादा तेज में वशीकरण काम करेगा। उसके बाद में 21 बार मंत्र को पढ़ने के बाद में 21 बार गांठ बांध दीजिएगा। उसके बाद में इसको अपने हाथ में इस तरह से रख लेना है, जैसे कि हम यहाँ पे रख रहे हैं, यहाँ पे रख देना है। उसके बाद में दीपक का जो धुआं जो होता है, दीपक जो जलता है, दीपक को इस तरह से दिखा देना है, इक्कीस बार दिखाना है और मंत्र को इक्कीस बार फिर से पढ़ना है। उसके बाद में क्या करना है, इसको आपको उसी समय आप अपने दाहिने हाथ में इसको बांध लीजिएगा। और याद रहे कि इस प्रक्रिया को करने से पहले आप नहाकर साफ जरूर हो जाए। मैं दावा करता हूँ यह इतना असरदार है कि आप जहां भी जाइएगा सब कोई आप ही को दिखेगा। इतना वशीकरण यह टोटका शक्तिशाली है कि पल भर में ही जिससे भी बात कीजिएगा वो आपके तरफ आकर्षित हो जाएगा। यह बहुत ही असरदार है। अगर आप मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि इस तरह के वीडियो हम हमेशा आपके पास लेकर आते रहेंगे। बस अगले वीडियो में हम यह लेकर आने वाले हैं कि आपके घर में धन की बारिश कैसे हो। बस आपको घर में, आप अपने घर में आप जहाँ पैसा रखते हैं वहाँ पे कुछ रखना है और क्या चीज़ रखना है कि आपके घर में धन की बारिश होना शुरू हो जाएगा। तो इसके लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अगले दिन का इंतज़ार कीजिए।